हलो दोस्तों आप देख रहे हैं tipsbylalith.in website की तरफ से tips आप website कैसे create करते हैं इसी topic में आज हम आपको बता रहे हैं name server change करना name server change करना आपके लिए हो सकता है एक नया topic name server name server क्या होते हैं तो हम समझ लेते हैं सबसे पहले name server क्या होते हैं हम अपनी website पर जाते हैं जिससे हमने domain name purchase किया था which is godaddy.in आपने domain name के purchase करते हैं इसके लिए आप मेरी previous video देख सकते हैं जिसका link आपके screen पर display हो रहा है और नीचे description में भी इसका link लिखा हुआ है वहाँ से देख सकते हैं तो domain name basically name server basically होता यह है कि हमारे domain name जो domain name है उसे हम अपनी hosting पर apply करते हैं let's suppose हमारी domain name हमने go daddy से purchase किया है और hosting हमने पर्चिश किया है आप hosting पर्चिश करने के लिए आप hosting तो किसी website से purchase कर सकते हैं आज को काफी website सबको free में भी hosting देती है पर उनके साथ आप काम ना करें मेरा suggestion है hostgator.in in India का extension है तो make sure hostgator.in से ही hosting पर्चिश करें hosting कैसे purchase करें hosting में discount भी मिलता है hosting पर्चिश करने के लिए जिसके लिए आप मेरे दूसरा video देख सकते हैं जिसका link आप की screen पर है साथ ही इसका नीचे description में लिंक दिया हुआ आप अगर मेरे link के through hostgator की purchase करते हैं hosting लेते हैं तो आपको इसमें discount मिलता है एक अच्छा discount मिलता है जो मैं अपने next video में बताऊँगा कि क्या discount मिलता है तो आज हम सीखेंगे कि हमारी जो name server कैसे change करते हैं जो हमने basically जो GoDaddy से domain name purchase किया है उसे हम web hosting hostgator पर कैसे रे जाए होता यह है कि हम जब name server change कर लेते हैं उसके बाद हमारी जो domain है वो उसके तुरू हम एक website बनाते हैं जो कि hostgator जो कि हमारा database है जहां हमारा data रहेगा hosting वो platform होती है जिस पर आपका data रहता है तो उसका transfer कैसे करते हैं transfer करने के लिए हमें name server को change करना हुआ आप समझ गए होंगे कि name server क्यों इम फोडेल होता है तो आगे हम सीखते हैं name server कैसे change करते हैं definite आपने अपने यहां login करी लेंगे login करने के लिए visit my account check कर लेता है हम लोग I think कि मैं पुराने वाले login पर चला गया हूँ guys यह थोड़ा से time लग रहा है let me check yeah हम सही ज़ए पर है हम check कर लेते हैं आपको याद होगा तो हमने domain name purchase करता है हमाने दो mail id go daddy की तरफ से domain name हमने purchase करता है एक तो your order confirmation inside और दूसी mail थी हमारे पास order domain ready करके तो हम यहां से अपने details check कर सकते हैं अब इसी को हम name server को change करेंगे तो याद रखे हमें हमने अपना login पैनल में चले गया है go daddy की login पैनल में चले गया है अगर हम यहां टिक करते हैं और यहां टिक करके name server वाले set name server पर जाते हैं बहुत हासन है आप domain name अभी अपने process में देखा हुगा यहां से आपको यह name server है इनकी जगा web host name नेम चेंज करना होगी यह standard पर क्लिक है तो आप custom पर क्लिक किजिए then add name server पर आप क्लिक करते हैं अब हम लोग इकोई name server देख लेते हैं यह name server हमें कहां मिलेंगे तो याद रहिए जब आप web hosting purchase करते हैं तब आपको 2 mail करते हैं web hosting purchase करते हैं एक तो आपको बिल्की mail की जाती है like this one order number payment payment की receipt होती है कि आपका payment उन्हें मिल चुका है and दूसरी होती है जिसमें वो name server देते हैं को आप name server ले लेते हैं आप इसे open कीजिए mail को यह तरह से name server आपको दिये गया है जहां बता गया है name server first यह है आपका और second यह है इनी दोनो name server को हम यहां से copy करेंगे पहले first वाले name server को copy करते हैं हम लोग name server को copy करते हैं हम यहां पर put करते हैं name server को then add name server में हम दूसरे name server को copy करेंगे then ok करेंगे लेकिन यह मैं पहली कर चुका हूँ इसलिए यह दौनों server यहां पर है then save करेंगे save करने के साथ ही information save वाजाएगी यहां पर और फिदर half an hour के नदर यह reflect होगी आपके hosting में तो hosting से कैसे हम website आगे create करेंगे कैसे इसमें words present इंस्टाल करेंगे यह मैं आपको next video बना हूँगा thanks for watching my channel tipsbylari.com thanks a lot